शहर में हुई आकस्मिक बारिश के बाद गर्मियों से कुछ दिनों की राहत जरूर मिली थी, मगर एक बार फिर से तपन अपने पूरे शबाब पर नजर आने लगी है। एक दिन पहले ही Amravati का अधिकतम तापमान 43 डिग्री पर पहुंच गया था। ह्यूवेट से लोग हलाकान हो गए थे। मौसम विभाग के मुताबिक आगामी दिनों में अधिकतम तापमान और 2-3 डिग्री बढ़ने की संभावना है। न्यूनतम तापमान भी 26 से अधिक रहेगा। अप्रैल के मध्य में भीषण गर्मी का सामना जरूर करना पड़ रहा है। अभी तो मई बाकी है। लोगों में जबरदस्त चिंता है। अधिकतम तापमान थोड़ा ऊपर होने की संभावना मौसम विभाग ने व्यक्त की है। अगले एक हफ्ते में गर्मी की लहरों की स्थिति कायम रहेगी। सुबह 9 बजे तक ही चटके महसूस होने लगते हैं। जैसे जैसे दोपहर होती है वैसे वैसे लू के थपेड़े लगना शुरू हो जाते हैं। रास्ते वीरान होते जा रहे हैं। इन दिनों हर चौक चौराहे पर छाछ, लस्सी, नींबू शरबत, गन्ने का रस, पाइनएप्पल, कैरी पना आदि दुकानें सज गई हैं। बिना दुपट्टा या टोपी के घर के बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। कुछ दिन पूर्व साइंस कोर मैदान पर एक व्यक्ति की लू लगने से मृत्यु हो गई थी। स्वास्थ्य विभाग ने हीटवेव के दौरान सावधानी बरतने का आग्रह किया है। अधिक से अधिक पानी की सलाह भी दी जा रही है।